Hello and welcome to TV KA PATAKA. दोस्तों, यहाँ पर हम आपको देते हैं सीरियल गुम है किसी के प्यार से जुड़ी हर खबर। जैसा कि आप सभी को पता है कि अब सभी पहुँच चुकी है भोसले इंस्टीट्यूट, लेकिन भोसले इंस्टीट्यूट पहुँचने के बाद भी उसको अभी भी अपनी मंजिल नहीं मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर ishaan उठाने वाला है सबसे बड़ा कदम। क्या होने वाला है और किस तरह से अब ishaan के papa बनने वाले हैं savi का सहारा और करने वाले हैं अपने बेटे की शादी savi के साथ फिक्स। चलिए हम आपको पूरी खबर इस रिपोर्ट में बताएंगे, लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब, आप ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी आप ज़रूर दबा दें। दोस्तों, सीरियल गुम है किसी के प्यार में में अब आएगा बहुत ही बड़ा ट्विस्ट, क्योंकि अब savi पहुंच रही है भोसले हाउस। savi भोसले इंस्टीट्यूट पहुंच चुकी है, ये तो आप सभी देख चुके हैं, लेकिन भोसले इंस्टीट्यूट जब वो पहुंचेगी तो यहाँ पर इस बात का इशारा तो साफ मिल जाएगा कि अब शादी होने वाली है savi और ishaan की। लेकिन दोस्तों, इसके बाद यहाँ पर ishaan savi को भोसले इंस्टीट्यूट में एडमिशन नहीं देगा, जिसके बाद हार कर savi वापस जा रही होगी, लेकिन तभी वो कॉल करेगी उस नंबर पर जो लिफाफे में ईशा ने लिख कर दिया है, यानी कि अब ishaan के papa को वो कॉल करेगी। जब वो ishaan के papa को यहाँ पर कॉल करेगी तो उसको बहुत बड़ी बात पता चलेगी, और वो ये कि ishaan के जो papa हैं वो ईशा के यानी कि उसकी मैम के हस्बैंड हैं। जैसे ही ये सच्चाई अब savi के सामने आएगी, savi हैरान हो जाएगी और savi को समझ नहीं आएगा कि वो करे तो क्या करे। जिसके बाद वो ishaan के papa से कहने वाली है कि मेरे को तो ये नहीं पता है मैं क्या करूं अब, क्योंकि ishaan सर ने तो मुझे एडमिशन देने से मना कर दिया है। मैम ने मुझे आपसे बात करने के लिए कहा था, इसलिए मैं आपको अपना रेफरेंस देकर, उनका रेफरेंस देकर आपसे बात कर रही हूँ। अब ऐसे में यहाँ पर ishaan का जो papa है वो बहुत बड़ा कदम उठाएगा। वो savi से कहने वाला है कि तुम मेरे साथ चलो भोसले हाउस, मैं तुम्हें इस तरह से अकेले नहीं छोड़ सकता हूँ। जिसके बाद वो savi को अपने साथ भोसले हाउस लेकर जाने वाला है। और आपको बता दें यहाँ पर कुछ ऐसा होने वाला है कि अब मजबूरी में ishaan के साथ savi को शादी करनी पड़ेगी। और यहाँ पर जब उसके परिवार वालों को यानी कि चौहान्स को ये पता चलेगा तो वो ये सोचेंगे कि savi इस लड़के की वजह से भागी जिससे उसने भागकर शादी कर ली। वेल, दोस्तों, कहानी में आने वाला है सबसे बड़ा ट्विस्ट। कितने एक्साइटेड हैं आप इस ट्विस्ट को देखने के लिए? हमें कमेंट्स में आप लिख कर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।